Hello everyone, good morning, good morning to all of you. आज 26 सितंबर है, तो शिक्षा सेवा आयोग एक साथ दो मोर्चों पर काम कर रहा है। अभी भी शिक्षा सेवा आयोग में कई सारे महत्वपूर्ण पद खाली हैं, जिसमें अगर आप देखेंगे तो चार उप सचिवों की नियुक्ति होनी है, अभी ये पद भरे नहीं जा सके हैं। इसके अलावा जो वित्त नियंत्रक का पद होता है, वित्त एवं लेखाधिकारी का पद होता है और विधि अधिकारी का पद होता है, तो इन पदों पर नियुक्ति कराना और एक बड़ा मोर्चा ये भी है कि शिक्षक भर्तियों के लिए अधियाचन लेने की प्रक्रिया पूरी करना। फिलहाल आयोग के जो सचिव हैं मनोज कुमार, उन्होंने बताया कि अधियाचन के लिए प्रायमरी शिक्षक भर्ती के लिए बेसिक, माध्यमिक यानी कि टीजीटी पीजीटी, उच्च यानी कि Assistant Professor के लिए, तकनीकी, व्यावसायिक, अल्पसंख्यक और यूपीटीईटी के लिए संबंधित विभागों के प्रमुखों को पत्र पहले ही भेजा गया है। इसकी जानकारी शासन को भी दे दी गई है। इस संबंध में संबंधित विभागों में जो नोडल अधिकारी होते हैं वो नामित कर दिए गए हैं। आयोग में उप सचिव शिवजी मालवीय को नोडल अधिकारी बनाया गया है और प्रयास ये किए जा रहे हैं कि सरकार और शिक्षा सेवा चयन आयोग की मंशा के अनुरूप भर्तियों को लेकर प्रक्रिया तेजी से शुरू की जा सके। और इसी बीच खबर ये निकल के सामने आ रही कि शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का जो पोर्टल है वो ऑन बोर्ड हो गया है। ऑन बोर्ड का मतलब कि जो संबंधित विभाग होंगे और शिक्षा सेवा आयोग है और एनआईसी है, ये सभी एक प्लेटफॉर्म पर आ गए हैं। यानी कि अब सूचनाओं का आदान प्रदान आसानी से हो सकता है, जानकारियाँ एक दूसरे के साथ अब शेयर की जा सकती हैं। अभी तक तो शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो पोर्टल था वो सक्रिय नहीं था, लेकिन पोर्टल जो है सक्रिय हो चुका है। हालांकि ये अभी अभ्यर्थियों के लिए एक्सेसिबल नहीं है। अभी ये जो पोर्टल है ये एक तरीके से देखा जाए तो आयोग ने तैयार कर लिया है अधियाचन के लिए। और अगर आप कहें कि आप इस पोर्टल को देखना चाहते हैं तो पोर्टल अभी उपलब्ध नहीं है जन सामान्य के लिए, जल्दी इसे आम अभ्यर्थियों के लिए भी उपलब्ध कराया जाएगा। हालांकि फ्रेंड्स, अगर पोर्टल के बारे में बात करें तो अभी भी बहुत सारे ऐसे पोर्टल हैं जो कि लगभग अस्तित्वहीन हैं, जैसे कि आप इस पोर्टल को देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग, अभी भी यहाँ पर यह पोर्टल चल रहा है और यहाँ पर तमाम जानकारियाँ जो हैं अभी भी फ्लैश हो रही हैं। एनीवे, अब एक बात यहाँ पर अच्छी हो रही है कि धीरे-धीरे आयोग जो है पटरी पर आ रहा है। हालांकि समय लगेगा लेकिन सब कुछ ठीक होगा, ऐसा भरोसा रखिए और अपनी तैयारी में आप लोग लगे रहेंगे तो ज़्यादा ही बेहतर होगा। बहुत सारे लोग यहाँ पर कहेंगे कि आ, सर तैयारी में मन नहीं लगता है क्योंकि जब तक एग्ज़ाम डेट नहीं आती है उनको मोटिवेशन नहीं मिलता है। ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन मैं आपसे एक सवाल करूँगा कि क्या आपकी तैयारी इतनी हो चुकी है कि अगर परीक्षा अगले महीने करवा ली जाए तो आप परीक्षा को क्रैक कर पाएंगे, क्योंकि आवेदकों की संख्या भी बहुत ज़्यादा है। तो बेहतर ये होगा कि अब जो शेष समय बचा हुआ है, क्योंकि डेफिनेटली ये जो परीक्षाएं हैं ये मार्च 2025 से पहले पहले करवा ली जाएंगी, तो आपका जो सितंबर है ये बीत गया। अब आपके पास जो समय बचा हुआ है दो चार महीने का, ये दो चार महीने अगर आप एक गंभीर तैयारी में लगें तो कम पड़ जाएंगे। तो बेहतर होगा कि आप अपनी तैयारियों में लगें, बाकी जो काम आयोग का है उसे आयोग को करने दें। और आप ये मान चलें कि 2027 में उत्तर प्रदेश में चुनाव भी होने हैं, तो अगले साल तक आपको बहुत सारी भर्तियां देखने को मिलेंगी। और देखो, इसी बीच एक खबर और भी निकल के सामने आ रही है, UPSSSC से बड़ी अजीब खबर है यहाँ पर। अगर ये खबर यहाँ पर जो पब्लिश हुई है इसके मायने क्या हैं, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि OMR आधारित यानी कि ऑफलाइन ढंग से परीक्षा के संचालन से संबंधित कार्यकलाप हेतु जो ई निविदा tender ID this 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 के अंतर्गत निविदा का तकनीकी मूल्यांकन किया गया, तो समस्त निविदा जो निविदा देने वाले हैं, निविदादाता हैं, वो अनर्ह पाए गए हैं। इसका मतलब ये है कि इस साल अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर अगर सभी निविदादाता जो कि OMR sheet को प्रोवाइड करवाते हैं वो डिसक्वालीफाई कर दिए गए हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि इस साल तो आपकी पीटी की परीक्षा मुश्किल लग रही है। PET 2024 इस साल करवाना मुश्किल लग रहा है, इसका तो यही अर्थ निकलता है, क्योंकि अगर ये जो बहुत ज़रूरी चीज़ें होती हैं, अगर OMR ही उपलब्ध नहीं होगा तो परीक्षा कैसे होगी। फिलहाल अभी जो ई निविदा है यानी कि जो टेंडर था वो निरस्त किया गया है। अब दोबारा से टेंडर जो है वो आमंत्रित किया जाएगा फिर से, और इस बार भी आवेदन लेने के साथ चुना जाएगा कि कौन सी संस्था है जो कि इस प्रक्रिया को पूरा करेगी, उसके बाद ही आपकी परीक्षा हो पाएगी। तो मिला जुला के आप ये मान सकते हैं कि UPSSSC PET की जो परीक्षा होती है वो शायद 2024 में संभव ना हो पाए। एनीवे, जो कुछ भी अपडेट रहेगी आपको बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल तो इसका अर्थ यही निकलता है और इस सूचना के मुताबिक आगे बढ़ते हैं। और एसएससी के अंतर्गत जो एमटीएस और हवलदार की परीक्षा होती है, यह परीक्षा 30 सितंबर से लेकर 14 नवंबर के बीच में होगी। यूपी और बिहार के 19 शहरों में 102 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें कुल सत्रह लाख तिरानवे हज़ार छः सौ अस्सी अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। प्रवेश पत्र जो हैं वो उपलब्ध हो चुके हैं। कुल मिला के देखा जाए तो लगभग सत्तावन लाख चौवालीस हज़ार सात सौ तेरह युवक युवतियों ने इसके लिए आवेदन किया हुआ है। और इस परीक्षा के द्वारा एमटीएस और Central Board of Indirect Tax and Custom यानी कि CBIN और Central Bureau of Narcotics CBN में हवलदार के नौ हज़ार पाँच सौ तिरासी पदों पर भर्ती के लिए देश भर के युवक युवतियों ने आवेदन किया हुआ है। ये आवेदन 27 जून से 3 अगस्त के बीच में लिए गए थे। तो फिलहाल ये जो परीक्षाएं हैं ये 30 सितंबर से स्टार्ट हो रही हैं।
और एक खबर और भी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, रोजगार से संबंधित नहीं है, लेकिन आपको पता होनी चाहिए कि एडेड विद्यालयों में, यानी कि अशासकीय सहायता प्राप्त जिनको एडेड कहते हैं, माध्यमिक विद्यालयों में पिछले 40 वर्षों में हुई नियुक्तियों का विवरण अब सतर्कता अधिष्ठान ने मांगा है। हालांकि इसका जो मतलब विरोध भी लोग कर रहे हैं, डीआईओएस को ये जो न्यूज़ है वो पास कर दी गई है और उन्होंने सभी विद्यालयों को पत्र भी जारी कर दिया है, तो शिक्षकों ने इसका विरोध करना स्टार्ट कर दिया है। प्रदेश महामंत्री लालमणि द्विवेदी ने बताया कि 40 वर्ष पहले नियुक्त तमाम कर्मचारी सेवानिवृत्त हो चुके हैं, अब इनका विवरण मांगना औचित्यहीन है। लेकिन यहाँ पर जो न्यूज़ मांगी गई है वो इसलिए मांगी गई क्योंकि जानकारी मिल रही थी कि बहुत सारी अनियमितताएं हुई थी इन भर्तियों में, जिसकी वजह से सतर्कता अधिष्ठान ने ये जानकारी उपलब्ध कराने के लिए कहा है। और देखो यहाँ पर खंड शिक्षा अधिकारी के लिए एक अच्छी खबर और भी निकल के सामने आ रही है। आपको पता ही होगा कि खंड शिक्षा अधिकारी पहले एक डीआई होते थे, उनसे छोटे होते थे एसडीआई। तो एसडीआई का पद जो था उसको समाप्त किया गया और उसकी जगह पर भर्ती की जाती है खंड शिक्षा अधिकारी की। तो खंड शिक्षा अधिकारी के लिए एक नई नियमावली बनाई गई है जिसके अंतर्गत जो खंड शिक्षा अधिकारी होंगे वो GIC के प्रिंसिपल भी बन सकते हैं। ये नियमावली तैयार कर ली गई है। हालांकि अब इसका जो शिक्षक हैं वो विरोध भी कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि GIC में प्रधानाचार्य का पद राजपत्रित होता है और इसके जो 50% पद होते हैं वो सीधी भर्ती से भरे जाते हैं। प्रधानाचार्यों की भर्ती पीसीएस के साथ होती है और ग्रेड पे चौवन सौ का होता है। इसके अलावा 50% पद पदोन्नति से भरने का नियम है, लेकिन पिछले एक दशक से यह विवादित है क्योंकि पदोन्नति की जो प्रक्रिया है वो ठप है। कई प्रवक्ता प्रधानाचार्य बनने का इंतजार करते करते रिटायर हो गए। इन पदों को इकसठ प्रतिशत पुरुष और 22% प्रतिशत महिला GIC प्रवक्ता से और 17% प्रतिशत डीआई की पदोन्नति से भरने का नियम है। डीआई का पद खत्म हो चुका है। बेसिक शिक्षा परिषद में तैनात एसडीआई ही डीआई बनते थे। एसडीआई का पद खत्म करके बीईओ का पद बनाया गया। तो बीईओ बनने वालों ने डीओ की तरह की पदोन्नति से GIC का प्रिंसिपल बनाने की मांग की थी और यह मामला कई सालों से लंबित था। फिलहाल यहाँ पर जो विरोध है वो उस बात को लेकर हो रहा है कि यहाँ पर जो बीईओ का ग्रेड पे होता है वो अड़तालीस सौ का होता है, यह प्रवक्ता के बराबर है। प्रवक्ता से हेडमास्टर में पदोन्नति होने के बाद वह अगले चरण में प्रधानाचार्य बनता है, जबकि बीईओ को इसका लाभ जो है एक ही प्रमोशन से देने की तैयारी है, तो इसी का विरोध यहाँ पर किया जा रहा है। खैर, अगर आप बीईओ बन जाते हैं तो आपके लिए कैरियर बहुत ही शानदार रहता है और बहुत सारे लोग बहुत ही बेसब्री से इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि ये भर्ती एक तो चार पाँच साल पहले आई थी और फिलहाल अब जो आने वाली है उसमें पदों की संख्या पिछली बार 300 के आसपास पद थे, इस बार शायद 100 के आसपास ये अधियाचन प्राप्त हुए हैं। एग्जैक्ट डेटा तो जब नोटिफिकेशन जारी होगा उसके बाद ही आपको पता चल पाएगा।
और बात करेंगे अगर यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में तो इसकी नाकामियां जो है जग जाहिर हैं। दो वर्षों में इक्कीस हज़ार से ज़्यादा पद नहीं भर पाया है और इसी बीच राज्य सरकार छः माह में चालीस हज़ार पदों पर भर्ती करने का दावा कर रही है। मतलब एक ऐसी संस्था जो कि दो वर्षों में इक्कीस हज़ार से अधिक पद नहीं भर पाई। बहुत सारी भर्तियां हैं, जैसे कि पीईटी 2022 के आधार पर ग्राम पंचायत अधिकारी के चौदह सौ उनहत्तर पद लिए गए थे। एक्सरे टेक्नीशियन, डेंटिस्ट, हाइजेनिस्ट, प्रवर्तन कांस्टेबल, लेखा नियंत्रक, नेत्र परीक्षण अधिकारी, जूनियर असिस्टेंट के पाँच हज़ार पाँच सौ बारह पद, स्टेनोग्राफर, वन रक्षक, मानचित्रकार, कुल मिला के दस हज़ार एक सौ उनतालीस पदों पर अभी भर्ती होनी है, मतलब इनकी परीक्षा करवाई जानी है पीईटी 2022 के अंतर्गत। पीईटी 2023 के अंतर्गत आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट, सहायक स्टोर कीपर, सहायक लेखाकार, लेखा परीक्षक, तमाम भर्तियां हैं जो कि आप यहां पर देख सकते हैं। अभी इनकी जो परीक्षाएं हैं वो भी यूपी ट्रिपल एस सी करवा नहीं पाया है। और अगर देखा जाए तो वन दरोगा, कंबाइंड टेक्निकल असिस्टेंट, मुख्य सेविका, आईटीआई निर्देशक सहित कई पुरानी भर्तियों के साक्षात्कार अभी तक नहीं हो पाए हैं। मुख्य सेविका वाला जो मामला है ये तो कोर्ट में है, खैर बाकी चीज़ें क्यों आगे नहीं बढ़ पा रही हैं आयोग को खुद सोचना चाहिए। हालांकि जो सचिव हैं यूपी ट्रिपल एस सी के अवनीश सक्सेना, वो कह रहे हैं कि हम अभ्यर्थियों की चिंता से अवगत हैं, परीक्षाएं जल्द संपन्न कराने के लिए आयोग युद्ध स्तर पर प्रयासरत है। कुछ मामले माननीय न्यायालय में हैं, शीघ्र ही परीक्षाओं को संपन्न करा लिया जाएगा। तो ये जानकारी यहाँ से निकल के आ रही है। अब कुछ नई भर्तियां भी होने वाली हैं। नगर पालिकाओं में नगर नियोजक और पर्यावरण अभियंताओं की भर्ती होने वाली है। सत्तानवे नगर नियोजक और एक सौ तिरसठ अभियंताओं के पद, जो पर्यावरण अभियंता होंगे उनके पद भरे जाएंगे। यानी कि लगभग कुल मिला के जोड़ा जाए तो 260 पदों पर नगर पालिकाओं में भर्ती कराने के बारे में यहाँ पर जानकारी मिल रही है। आप लोग जानते ही हैं कि विशेषज्ञों और तकनीकी सहायता के लिए आउटसोर्सिंग का प्रावधान किया गया है। प्रशासनिक काडर छः सौ छाछठ से बढ़ाकर 912 पद, राजस्व में सात सौ छाछठ से बढ़ाकर 1345 और स्वच्छता काडर 523 से बढ़ाकर बारह सौ निन्यानवे पद का किया गया है। तो इसी के अंतर्गत ये जो भर्तियां हैं वो करवाई जाएंगी। अभी ये भर्तियां किस प्रकार से होंगी इसके बारे में कोई भी अभी क्राइटेरिया तय नहीं किया गया है, लेकिन इतने पद फिलहाल रिक्त हो रहे हैं और इनको भरे जाने के बारे में यहाँ पर तैयारियाँ की जा रही हैं। देखो फ्रेंड्स, अगर आप ट्विटर यानी कि एक्स यूज करते हैं तो सोशल मीडिया पर आप हमसे जो कनेक्ट हो सकते हैं। आप ट्विटर पर सर्च कर सकते हैं Study with Gyan और आप ये हमारा ट्विटर हैंडल है जिस पर आकर आप हमको फॉलो कर सकते हैं। लेखपाल अमीन पहनेंगे यूनिफॉर्म, तो अब इनके लिए बाकायदा एक यूनिफॉर्म होगा, फॉर्मल श्वेत शर्ट होगा, फॉर्मल ब्लेजर होगा और बाएं जेब के ऊपर प्रतीक चिन्ह भी लगा रहेगा। तो अब आप देखते ही पहचान लेंगे कि लेखपाल अमीन या फिर राजस्व कर्मी है, क्योंकि इनके लिए बाकायदा अब ड्रेस कोड जो है वो लागू किया जा रहा है।
और यूपी में 10 दिन में बन जाएगा डीएल, यानी कि जो पूरी प्रक्रिया के बाद डीएल आने में लगभग एक महीने के आसपास समय लगता था, अब वो कम से कम 10 दिन हो जाएगा। इसके लिए जो है कंपनियां जो हैं वो बढ़ाई जा रही हैं। तो ये सारी जानकारी आज की इस सेशन में। और सोशल मीडिया पर कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमें इन, जैसे कि फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया, या फिर इंस्टाग्राम हो गया, एक्स हो गया, तो आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। आपका जो टेलीग्राम चैनल है उसको जो आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। Only GS MasterClass पर आपकी जो क्लासेज हैं लगातार चलाई जा रही हैं UPPSC, UPSSSC और RO ARO परीक्षा के लिए, तो इससे भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और देखो फ्रेंड्स, करंट अफेयर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो जनवरी से लेकर अब तक की पूरी करंट अफेयर आपको दे दी गई है। साथ ही साथ हर महीने की जो करंट अफेयर है उसकी भी पीडीएफ आपको दी जाती है। अगर आपने अभी तक इसको डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में है। और करंट अफेयर की नियमित तैयारी के लिए आप लोग हमारा जो ह्वाट्सअप ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं और ह्वाट्सअप ग्रुप पर आपको डेली करंट अफेयर लगातार शेयर किए जाते हैं। इसकी तैयारी आप आसानी से कर सकते हैं। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।